इन दिस निए वीडियो आई विल तीच यू निए चैप्टर ऑफ केमिस्ट्री चैप्टर फिफ्टीन यूनिट सेवन नेच्रल रिसोर्स वाटर एंड इट्स इम्पोर्टेंट्स यह बहुत इजी है चलिए चैप्टर शुरू करते हैं अगर आप मेरे चैनल में नहीं है त सब्सक्राइब के लिए मेरे बेल आइकन को भी जरूर दबा दीजेगा चलिए चैप्टर पढ़ना शुरू करते हैं आइडेंटिफादा डिफ्रेंट वेल इन विच वाटर इस बीग यूज इन दे पिच्चर गिवन ब्लो पानी किस तरीके से यूज किया गया है जैसे कि यह नाम सही थाबित हो रहा है वाटर एंट इस इंपोर्मेशन पानी और पानी किया महत्व है ओके जैसे कि हमने पढ़ लिया और इसमें इस वाले चैप्रिम में क्या पढ़ेंगे वाटर अवे अवे अवेलेबल यूजिज ऑव डिफ्रेंट इस्टेट अव वाटर वह रहा है ब्रेशिंग या वाशिंग कुछ भी बोल सकते हैं इन दौने मैंसे और दूसरा ड्रेंकिंग और कुकिंग नाव वाश गार्निंग वाशिंग कार ओके अगर आप चाना तो नीचे जो आंसर दिये गया है आप उससे चैक भी कर सकते हैं अब आप देख सकते हैं चैक कर सकते हैं चलिए अगला पेछ परते हैं बाटर अवश देख के लिए अविलेबल है बटर युज़ के लिए अविलेबल है बला युज़ है बाटना सब्सक्राइबल है बहन कर देख को और आप टरलव जो से अलुश-टलेड कार प्रिफश परल युज़ की वरटर इसमें बता रहा है जो 3-4 अर्थ का जो सर्फेस है वो पानी से कवर है पर पीन इसलिए हम अर्थ को वाटर प्लेनेट कहते हैं पर आप नहीं जानते हैं पीने वाला पानी कितना होता है 97 परेंट जो पानी होता है वो प्लां प्लांट को पानी देने पमे और पीने के लिए बहुत खराब होता है okay thus only a tiny fraction about 3% of the earth's water is available to use as fresh water out of this out of this 2.997 is locked up in the mountain or glaciers or is buried so deep under the under that it goes too much to extract इसका मतलब बता रहा है सबसे पहले paragraph का मतलब बता रहा है कि कितना percent है जैसे कि मैंने आपको उता है 97 परसेंट ocean water है और 2% है पीने वाला पानी पर 2.997 जो है न वह माउंटेन या ग्लेशियस में बंदा हुआ है बहुत अंदर है सोन अबाउट 0.003 percent of the fresh water is easily available to easily available to use easily available to us in the form of underground underground water river lake stream soil moisture and water vapor और जो हमारा 0.003 water जो बचता है पीने के लिए यूज कर सकते है वो हम यूज कर सकते है वो अवेलेबल है ground water पानी के अंदर जो water होता है लेक में, river में, stream में, soil में, moisture में, water vapor में uses of water water का use क्या है besides being essential for life water is used for many many other purpose in India about 70% of total water available is used for agriculture 222222222 by industry and only 8 is used for personal need let us learn about the various uses of water इसमें बोला है 2222 जो होता है 2222 परसेंट इंडसी जैसे कि फैक्टरी है वो यूज कर लेती है यूज वैसे जरूरी भी होता है क्योंकि फैक्टरी हमाई लिए सब चीज फैक्टरी से होती है कपड़े कपड़े भी फैक्टरी से बनेंगे ऑईल भी रिफाइनरी से अब इरिगेशन के लिए सबसे ज्यादा इरिगेशन के लिए तो इरिगेशन के लिए तो सेवंटी परसेंट यूज करते हैं 70% irrigation के लिए 20 to 20% industry के लिए और 8% खुद के लिए अब हम पढ़ेंगे और कुछ नीट्स सबसे पहले आएगा agriculture नीट्स चलिए सबसे पहले वह पढ़ते हैं और कंते लोग औरा हैं और के लोगा आप आप ढम औरा क्रहणा नीट्व बहुटंस इस बीट gaanचाःप्ञ जान्नाफि सबसे आफ औरकांब प्रकें लीटिय fusion है जाग तेश यह देश ना वोगल्द सेवें क्यों पर में फार्मर के उपर क्या थे एक करते हैं फार्मर कि बवरोसा करते हैं पर सrhबो करते हैं कि अग्री कल्चर में वह पैड़ी ओर श्हींचिए पानि सकता है की पानी आ जाएगा और पैडी और वीड उख जाएंगे जब मैंने टाइम स्रेंफॉल जब बहुत बारिश नहीं होती मुझा बारिश होती ही नहीं है तो फार्मर को आर्टिफीशियल वाटरिंग सिस्टम यूज़ करना पड़ता है ओके थैंक यू वाचिंग दिस वीडिय आपको मेरी वीडियो पसंद आयो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए और मेरे बैल आइकन को बैल आइकन को भी दवाना ना भूले लेटेस अब्डेट पाने के लिए और कमेंट में लिखता है आपको मेरी वीडियो कैसी लगी थैंक यू